अखिलेश यादव की विदाइक रागनी सोनकर ने ट्रॉमा सेंटर के मुद्दे को विदानसबा में उठाया और जनपदवार ट्रॉमा सेंटर खोलने की मांग की आईए आपको दिखाते हैं रागनी सोनकर द्वारा विदानसबा में बोला गया बाशन पूरे उत्रप्देश में सिर्फ और सिर्फ तीन ट्रॉमा सेंटर्स हैं जो की पूरी के पैसिटी के साथ काम कर रहे हैं बड़ा ही दुर्भागयपून है अद्यागजी की 25 करोड की आबादी के प्रदेश में जिसमें इक देश की ताकत है और यहां के मासूम लोगों की जनता की वोट से सेंटर की सरकार बनती है और यहां सिर्फ और सिर्फ तीन ट्रॉमा सेंटर है मैं आपके माध्यम से यहाँ पर यह भी बताना चाहूँगी कि Trauma Center एक ऐसी जगा होती है जहाँ पर आए दिन हो रहे road traffic accidents हो जिस तरीके से अभी recently हुआ प्रयाग राज में bombardment और gunshot injury इस तरीके के cases हो किसी तरीके के कोई घर में accidents हो जिसमें लोग गिर जाते हैं या फिर burn injuries जो कि बहुत ही कश्ट दायक होती है इनके treatments in trauma centers में होते हैं और हमारे पास सिर्फ और सिर्फ तीन trauma centers है अगर ministry of road and transport and highway का अगर central का data देखे तो उसके अनुसार उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा road accidents हो रहे हैं जाहे वो आपका state highway हो, national highway हो, expressway हो या फिर ग्रामिन की सड़के हो तो मेरा ये सवाल है अद्यक्षी कि जनपद बार trauma centers की स्थापना सरकार क्या कराएगी और कराएगी तो कब तक कराएगी क्या आपके इस कारेकाल में आप आश्वाशन देते हैं कि आप जनपद बार trauma centers को थापित करेंगे साथी साथ में ये कहना चाती हूँ, अद्यक्षी की 30% से ज़्यादा जो आवादी है उत्तर प्रदेश की RBI डेटा के अनुसार वो below poverty line है और उसके बाद low socioeconomic का हमारे जो population में वो बहुत आई है और जब भी इस प्रकार के traumas होते हैं उसके कारण से बहुत गंभीर तरीके की चोटे लगती हैं और उस व्यक्ति को ICU में काफी दिनों तक रहना पड़ता है और उसका जो खर्चा है वो बहुत ही बड़ा आता है तो मैं आपकी माध्यम से ये भी जानना चाहूंगी मंत्री जी से कि इस दौरान जब तक आप trauma centers जो हैं वो सापित नहीं कर पा रहे हैं जितने भी हमारे लोग हैं irrespective of terms and conditions वो जहां पे भी admit होते हैं क्या सरकार उनकी उपचार का खर्चा उठाने के लिए तैयार है और क्या आप आसवाशन देते हैं और मेरा last question ये है कि जब तक हम trauma centers थापित नहीं कर लेते हैं उस दौरान में जितने भी हमारे अस्पताल हैं चाहे वो district hospital zone या first contact जिसको हम community health center कह रहे हैं वहाँ पे जो भी हमारे doctors काम कर रहे हैं अद्यक्ष जी ATLS जिसको हम कहते हैं advanced trauma life support इसकी एक course होती है जिसमें doctors को सिखाया जाता है कि कभी जब भी ये trauma के cases आएं उन्हें किस तरीके से किस प्रकार से handle किया जाए हर विभाग का doctor या हर doctor इस चीज को नहीं जानता है तो क्या इसके लिए सरकार अपनी तरफ से कोई एक इस तरीके की योजना बनाएगी कि सारे जो भी doctors emergency में काम कर रहे हैं उन्हें ATLS के अंतरगत उन्हें सिक्षित या prescription प्रुवाइड करेगी माने मंतरी है दोक्टर रागनी कुछ पूछना आपने अध्यक जी मैं एक तो पूछना चाहूंगी कि जो तो ट्रॉमा सेंटर्स का अस्वाशन दिया जा रहा है उसका अगर समय सुनिश्चित हो जाए तो मुझे लगता है जितने भी विधायक गण यहां पे हैं वो अपने छेत्र में जवाब देही के लिए कम से कम रेडी रहेंगे कि हां ये समय दिया गया है और दूसरा मेरा एक निवेदन है मंत्री जी से कि जौनपूर जनपद में सिर्फ चार बेड के आईसीओ के साथ एक सिर्फ नाम के लिए ट्रॉमा सेंटर है जो सिर्कोनी में काम कर रहा है तो क्या वहां पे आईसीओ बेड्स को बढ़ाया जाएगा और जो मूल बूत झाल